आप सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत है आज हम फिजिक्स के बेरी इंपोर्टन टापिक उर्जा के सुरूप के बारे में पढ़ेंगे कि यानि कि इसका जो सुरूप है वा कितने परकार का है इसको हम बहुत ही आसान तरीके से और बिना रुके आए इसे सुरू करते हैं उर्जा के सुरूप को हम विविन भागों में बाठते हैं पहला है यांतरिक उर्जा दूसरा है उसमी उर्जा तीसरा है परकास उर्जा और चाउथा है रासानिक उर्जा पांचमा है बिद्दुत उर्जा छाठमा है धोनी उर्जा सातमा है नाभिकिय उर्जा औ जब हम इसका विस्तार से अध्यन सभी टापिकों का करेंगे जिससे कि आप लोग इन सभी उर्जा के सुरूपों को अच्छे तरह से जान सकें तो पहला है यांत्रिक उर्जा कार करने के लिए किसी बस तुमें बिद्दमान गति चुर्जा तथा इस्ति चुर्जा के योग क यांत्रिक उर्जा काते हैं आगे हम गतित उर्जा और इस्तित उर्जा को विस्तार से बताएंगे अगर यांत्रिक उर्जा को सरल सब्दों में कहें तो किसी बस तुमें बिद्दमान इसकी गति और इस्तित के कारण उर्जा को बस तुकी यांत्रिक उर्जा काते हैं यां हम इसे कह सकते हैं TME का मतलब होता है total mechanical energy बराबर होता है PE यानि potential energy और पलस के बराबर connected energy यानि गतित उर्जा अब हम इसका उदारण देखेंगे और गेट को धक्का दिया मैंने गेट को धक्का देने के लिए भी अपने हाथ से गतित उर्जा का परियोग किया मेरे द्वारा गेट को इसितित उर्जा वा गतित उर्जा दोनों में अस्थानांत्रित की गई जिसके कारण या गेट खुल जाता है अर्थात मेरे द्वारा गेट को अस्थानांत्रित की गई गतिज वा इस्थितिज उर्जा को यांत्रिक उर्जा में परिवर्थित हो जाती है अता हम कह सकते हैं कि यांत्रिक उर्जा गतिज उर्जा वा के दूसरे बिंदु पर चर्चा करते हैं यानि दूसरे सुरूख का उसमी उर्जा गर्म बस्तुद्वारा संचित वह उर्जा जिसके कारण हमें गर्माहट का आभास होता है उसमी उर्जा कहलाती है जैसे भासा की उर्जा जब हम भासाओं का प्रियोग करते हैं तो इसमें ह बिद्दुत बल्व और सूर आद के परकास से हमें बस्तुएं दिखाई देती हैं। अब हम अगला पढ़ेंगे रासानिक उर्जा। किसी रासानिक परकिरिया में मुक्त हुई उर्जा को रासानिक उर्जा कहते हैं। जैसे कोईला, गैस, पेट्रोल, आद विभिन परकार के इधनों की उर्जा रासानिक उर्जा होती है। अब हम इसका पाँचवा पॉइंट पढ़ेंगे बिद्दुत उर्जा। बिद्दुत उर्जा द्वारा संचालित उर्जा को बिद्दुत उर्जा कहते हैं। जैसे बैद्दुत मोटर से प्राप्ट जो उर्जा होती है, अगला है धोनी उर्जा, वह उर्जा जिसके कारण हमें सुनाई देने का आभास होता है, उसे हम धोनी उर्जा कहते हैं। जैसे लावड़् स्पीकर से फ्राप्त उर्जा जो है वा धुनी उर्जा कहलाती है अब हम इसके अगले पॉइंट की ओर पढ़ते हैं नाबकिय उर्जा किसी नाबकी परकिरिया में मुक्त हुई उर्जा को नाबकिय उर्जा कहते हैं इसका हम उदारन भी देख लें नाविकी उर्जा का जैसे परमाड उर्जा अब हम इसके अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं स्तावर उर्जा सूर द्वारा विक्रित उर्जा को सवर उर्जा कहते हैं सूर ही पिर्थवी पर उर्जा का एक परमुक्सरोत है यानि ब्रह्मांड में सूर ही एक ऐसा है जो सभी गरहों गरहों आदि पर उर्जा का विकिरन करता है इसी तरह के वीडियो जो आप सभी लोग पाते रहें और जो बच्चे इस चैनल पर नए हों किर्पिया करके से सब्सक्राइब कर लें जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप लोग बहुत अच्छे से त्यारी कर सके तो इसी के साथ यदि आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए ना पसंद आए तो डिसलाइक कीजिए आप सभी का पूरा वीडियो देखने के लिए धन्याद